Hello everyone, welcome back to our YouTube channel crack exams. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 2019-20 के नई नियुक्तियों के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि नए अपॉइंटमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। 2019 में इन्हें नियुक्त किया गया है गाइज, और अभी रिसेंट में कोई भी ऐसा तबादला नहीं हुआ है, कोई भी ऐसे चेंजेस नहीं हुए हैं इन सारे पोस्टर्स पे, तो आपके लिए ये जानना बहुत ही ज़रूरी है और एग्ज़ाम में भी ये पूछा जा सकता है। तो वर्तमान में कौन क्या है इसके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले प्रश्न से। दोस्तों, जो हमारा पहला नाम है वो है सुधीर भार्गव। सुधीर भार्गव जो देश के नए मुख्य सूचना आयुक्त बन चुके हैं। कब से बनाए गए हैं? तो 1 जनवरी 2019 से। डेट आपके लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं रखता है, बस आपको ये ध्यान में रखना है कि सुधीर भार्गव देश के नए मुख्य सूचना आयुक्त हैं। चलिए नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है विजेंद्र पाल सिंह। विजेंद्र पाल सिंह जो कि टीवी धारावाहिक के सीआईडी के निर्माता और निर्देशक हैं। विजेंद्र पाल सिंह जो कि टीवी धारावाहिक के सीआईडी के निर्माता निर्देशक हैं और इन्हें फिल्म एवं टेलीविज़न इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के गवर्निंग बोर्ड के चेयरमैन के रूप में शामिल किया गया है। तो आपको ध्यान रखना है विजेंद्र पाल सिंह जो वर्तमान में फिल्म और टेलीविज़न इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के गवर्निंग बोर्ड के चेयरमैन में शामिल हो चुके हैं। चलिए नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है संदीप सोमानी। संदीप सोमानी, तो संदीप सोमानी को 2018-19 के लिए जनवरी 2019 में उद्योग व्यापार जगत की संगठन फिक्की के अध्यक्ष बनाए गए। तो एक लाइन में आपको याद रखना है, संदीप सोमानी फिक्की के अध्यक्ष किस जग किस कैटेगरी में? तो उद्योग व्यापार जगत में। नेक्स्ट है मनु साहनी। मनु साहनी को 15 जनवरी 2019 को इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि आईसीसी का नया सीईओ बनाया गया। तो ये नाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खेल से रिलेटेड है। मनु साहनी आईसीसी के नए सीईओ बनाए गए कब? 15 जनवरी 2019 को। चलिए चलते हैं नेक्स्ट नाम जो हमारा है वो है ऋषि कुमार शुक्ला। ऋषि कुमार शुक्ला जो कि मध्य प्रदेश के पूर्व पुलिस महानिदेशक भी रह चुके हैं और ऋषि कुमार शुक्ला को सीबीआई के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। आपको ध्यान में रखना है, ऋषि कुमार शुक्ला को सीबीआई के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। कब नियुक्त किया गया? तो फरवरी 2019 में। चलिए नेक्स्ट जो नाम है हमारा वो है प्रमोद सावंत। तो ये भी नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रमोद सावंत। आपको बताना है कि प्रमोद सावंत कौन है। तो दोस्तों प्रमोद सावंत 2018 सॉरी 18 मार्च 2019 को बीजेपी पार्टी के प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए। तो प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। प्रमोद सावंत गोवा के मुख्यमंत्री और इनका आ, कब नियुक्त किए गए थे? तो 18 मार्च 2019 को।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, जो कि है सुशील चंद्रा। नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है सुशील चंद्रा। तो सुशील चंद्रा जो हैं, इन्हें सुशील चंद्र को चुनाव आयोग चुनाव आयोग के आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। तो प्रश्न बनता है आपका कि वर्तमान में चुनाव आयोग के आयुक्त कौन है? सुशील चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है विक्रम किर्लोस्कर। विक्रम किर्लोस्कर। तो विक्रम किर्लोस्कर भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कि आई सॉरी सी आई आई के अध्यक्ष के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। सी आई आई यानी कि भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। नाम क्या है? विक्रम किर्लोस्कर। चलिए नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है केशव मुरुगेश। केशव मुरुगेश। तो केशव मुरुगेश को आईटी उद्योग के शीर्ष संगठन नॉस्कॉम के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया। तो एक लाइन में आपको ध्यान में रखना है कि केशव मुरुगेश को नॉस्कॉम के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया। तो वर्तमान में नॉस्कॉम के चेयरमैन कौन है? केशव मुरुगेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एडमिरल करमबीर सिंह। तो एडमिरल करमबीर सिंह जो कि भारतीय नौसेना के प्रमुख बनाए गए हैं और कब बनाए गए थे, कब नियुक्त किए गए थे? तो फर्स्ट जून 2019 को, नाइन फर्स्ट जून 2019 को एडमिरल करमबीर सिंह। नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है अजीत डोभाल। अजीत डोभाल तो ये भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किए गए हैं अजीत डोभाल। और इन्होंने इस पद को कब संभाला है? तीन जून 2019 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओम बिरला। तो दोस्तों ओम बिरला जो है दूसरी बार भारतीय जनता पार्टी के सांसद के रूप में इन्हें सत्रहवीं लोकसभा का अध्यक्ष चुना गया है। किसे? ओम बिरला को। चलिए नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है सामंत गोयल। क्या नाम है? सामंत गोयल। दोस्तों सामंत गोयल को खुफिया agency and research and analysis wing का चीफ बनाया गया है। सामंत गोयल, फिर से सुनिएगा, खुफिया agency research and analysis wing के चीफ बनाए गए हैं सामंत गोयल। यदि शॉर्ट फॉर्म में बोले तो रॉ के चीफ कौन है या प्रमुख कौन है? सामंत गोयल। कब नियुक्त किए गए थे? 29 जून 2019 को। डेट आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, बस आपको ये ध्यान में रखना है कि सामंत गोयल जिन्हें खुफिया agency research and analysis wing के चीफ के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी कि प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है जयश्री व्यास। जयश्री व्यास BSE।
बीएसई यानी कि Bombay Stock Exchange, Bombay Stock Exchange में जून 2019 में जयश्री व्यास को अपना पहला स्वतंत्र महिला निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसे बीएसई ने यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने किसे पहली महिला स्वतंत्र, पहली स्वतंत्र महिला निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया, तो जयश्री व्यास को। तो ये नाम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जयश्री व्यास। चलिए चलते हैं, जो नेक्स्ट हमारा नाम है वो है जी एस लक्ष्मी। जी एस लक्ष्मी बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। तो आईसीसी यानी कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने जून 2019 में जी एस लक्ष्मी को आईसीसी मैच रेफरी के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल किया और G S Lakshmi ICC match referee के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल होने वाली पहली महिला है। तो ये भी नाम आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, जी एस लक्ष्मी। और क्रिकेट के इस इतिहास में जब देखा जाता है तो पहली कोई महिला है जो रेफरी बनी है, तो ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट नाम है, आपको ध्यान में रखना है, जी एस लक्ष्मी। नेक्स्ट जो नाम है वो है अधीर रंजन चौधरी। तो दोस्तों अधीर रंजन चौधरी को लोकसभा में ओम बिरला ने नियुक्त किया था। लोकसभा में कांग्रेस पार्टी के ये नेता हैं अधीर रंजन चौधरी और संसद की लोक लेखा समिति के चेयरमैन हैं। तो संसद की लोक लेखा समिति के चेयरमैन कौन है? अधीर रंजन चौधरी, जिन्हें ओम बिरला ने नियुक्त किया था। ओम बिरला कौन है? लोकसभा अध्यक्ष। चलिए नेक्स्ट जो हमारा नाम है वो है सौरव गांगुली। तो दोस्तों सौरव गांगुली भा-, भारतीय क्रिकेट टीम के पहले पूर्व कप्तान हैं सौरव गांगुली और भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई के अध्यक्ष इन्हें बनाया गया है। कब बनाया गया है? 23 अक्टूबर 2019 को। तो क्वेश्चन ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन हैं? सौरव गांगुली। वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? सौरव गांगुली। और इन्हें कब नियुक्त किया गया बीसीसीआई के अध्यक्ष के रूप में? 23 अक्टूबर 2019 को। तो दोस्तों ये था आज का हमारा नियुक्ति यानी कि अपॉइंटमेंट 2019 वर्तमान में कौन क्या है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को हिट करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.